अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to multi food hub. आज हम minions character cake बनाएंगे। cake के ऊपर मैं आपको minions character cartoon character बनाना सिखाऊंगी, तो इस video को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर लें। साथ में बेल आइकन के बटन को दबाना मत भूलिएगा, इससे मेरे आने वाली हर video की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगी। video अच्छी लगी तो लाइक करें। चलिए आइए video स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक cake क्रम कोट करके रखा हुआ है, इसे टोटली कवर नहीं किया, बस क्रम कोट किया। अब इसे हम फ्रीज़र में रख देंगे सेट होने के लिए, इसे साइड पे कर देंगे। तो अब मैंने यहाँ पे दो कप क्रीम ले ली थी, उसे विप्ड कर लिया था और इसे थ्री सेक्शंस में डिवाइड डिवाइड कर लिया है, क्योंकि मीनियन ये आपको ऊपर नज़र आ रहा होगा टॉप में इसके तीन कलर्स यूज़ होते हैं, येलो, ब्लू और ब्राउन। तो यहाँ पे मैंने येलो लिक्विड कलर ले लिया है और ब्लू कलर ले लिया है और साथ ही साथ मेरे पास चूँकि ब्राउन कलर हमें डार्क चाहिए था तो मेरे पास डार्क ब्राउन नहीं था, तो मैं चॉकलेट सिरप यूज़ करूँगी। तो ये हर्शीज़ का चॉकलेट सिरप यूज़ करेंगे हम लोग, इसे साइड पे रख देते हैं। सबसे पहले हम लोग मिक्स करेंगे येलो कलर अपनी क्रीम के अंदर। तो यहाँ पे मैंने एक बाउल के अंदर जो कि एक क्रीम का सेक्शन निकाला था उसके अंदर मैं येलो कलर को मिक्स करूँगी। पहले थोड़ा थोड़ा करके ऐड करेंगे, एकदम से ऐड करेंगे तो वो लिक्विड हो जाएगा। जब तक आपका डिज़ायर कलर नहीं आ जाता आपने ऐड करते जाना है और एक डार्क येलो कलर जो जब तक ना आ जाए इसका तब तक आपने कलर ऐड करके इसको मिक्स करते रहना है। अच्छे तरीके से इसे मिक्स कर लेना है। थोड़ा डार्क कलर होना चाहिए क्योंकि आप देख रहे होंगे जो video के टॉप पे आपको नज़र आ रहा है उसमें थोड़ा डार्क है। तो ये देखिए हो चुका है, अब इसे साइड पे कर देंगे। अब ये जो थोड़ा पार्ट था हमारा क्रीम का मैंने डिवाइड किया था उसके अंदर मैं चॉकलेट सिरप ऐड करूँगी। बहुत ज़्यादा हमें डार्क करना है, चॉकलेटी कलर चाहिए हमें। असल में इधर ब्लैक कलर होता है तो ब्लैक कलर अवेलेबल नहीं था, तो मैं यहाँ पे इसकी जगह यूज़ करूँगी चॉकलेटी कलर। तो ये देखिए मैंने काफ़ी सारी चॉकलेट ऐड कर दी, इसकी वजह से ये लिक्विड हो गया है। तो अब हम इसे सेट करने के लिए फ्रीज़र में रख देंगे पाँच से दस मिनट के लिए ताकि ये सेट हो जाए, ठीक है। तो ये देखिए ये हो चुका है, इतना कलर चाहिए। अब इसमें फ्रीज़र में रख दूँगी। तो अब ये जो ज़्यादा वाली क्रीम है, क्योंकि मीनियंस में आप देख रहे होंगे ऊपर पूरे cake के जो साइड्स है उस पूरे पे ब्लू क्रीम हमें लगानी है, उससे डेकोरेट करना है। तो हमें ज़्यादा कलर चाहिए, ज़्यादा पार्ट हमारा ब्लू से कवर होगा, तो हमें ज़्यादा क्रीम के अंदर मैंने ब्लू कलर ऐड कर दिया। ये भी हमें डार्क कलर चाहिए, इतना कलर ऐड करूँगी मैं कि ये डार्क हो जाए। तो ये देखिए ये मिक्स हो चुका है। अब हम पाइपिंग बैग में आपको दिखा दूं, मैंने पहले से पाइपिंग बैग के अंदर नोज़ल्स लगा के रखी हैं। थ्री डिफरेंट पाइपिंग बैग के अंदर थ्री डिफरेंट नोज़ल लगा दी हैं जो इसके लिए मुझे चाहिए थी। तो मैं आपको दिखा देती हूँ। एक के अंदर मैंने छोटी नोज़ल्स जो होती हैं, जो पूरा पैक आता है जिनका अलग से ये नहीं मिलती, वो लगाई हैं। तो आप ये देख सकते हैं एक बहुत ही ज़्यादा स्मॉल है जिसे हम येलो फिल करेंगे, और एक जो है सिंपल राउंड है जिसके अंदर हम लोग चॉकलेटी फिल करेंगे, और आखिरी वाली के अंदर हम लोग ब्लू फिल करेंगे। तो ये देखिए तीनों मैंने रख लिए हैं। अब इसके इन पाइपिंग बैग्स के अंदर हम लोग क्रीम को फिल करना स्टार्ट करते हैं। तो ये जो सबसे छोटी नोज़ल है इसकी मदद से हम लोगों ने येलो जो है रोज़ेस बनाने हैं, बहुत स्मॉल स्मॉल से बहुत ज़्यादा स्मॉल बनाने हैं, हमें डॉट्स लगाने हैं कह सकते हैं। तो इसके लिए मैं येलो क्रीम यूज़ करूँगी। तो येलो पूरी क्रीम को हम पाइपिंग बैग के अंदर ऐड कर देंगे। तो ये देखिए मैं ऐड कर लूँगी और इसे हम साइड पे रख देंगे भर कर। इस तरीके से ये जो बड़ी वाली नोज़ल थी थोड़ी सी मीडियम साइज़ की थी, इसके अंदर मैं ऐड कर दूँगी। इस पाइपिंग बैग के अंदर मैं ऐड कर दूँगी ब्लू कलर की क्रीम। सारी ब्लू कलर की क्रीम हम इस पाइपिंग बैग के अंदर फिल कर लेंगे। इसमें टोटल थ्री कलर्स ही यूज़ होते हैं इस मीनियन को बनाने के लिए। तो इसे भी साइड पर रख देंगे। अब इस तरीके से चॉकलेट वाली क्रीम हमारी जो चॉकलेट हम लोगों ने क्रीम के अंदर मिक्स किया था वो भी सेट हो गया था, उसे भी मैं फिल कर लूँगी पाइपिंग बैग के अंदर। ये हमें चाहिए होगी। तो ये तीनों पाइपिंग बैग मैंने रख लिए हैं। अब इसे हम साइड पे कर देंगे। तो इधर आ जाते हैं। cake को मैंने फ्रीज़र से निकाल लिया था, अच्छे से सेट हुआ हुआ है। अब चूँकि आपको नज़र आ रहा होगा इसकी टू आइज़ जो आपको सामने नजर आई, तो मैंने यहाँ पे कटर ले लिया था, कुकी कटर है मेरे पास राउंड शेप का। तो इसकी मदद से हम आइज़ के इस तरह से मार्क्स बना लेंगे ताकि हमें ट्रेसिंग करने में आसानी हो। तो ये देखिए दोनों मैंने इक्वल साथ साथ करके बराबर में बना लिए हैं, इसके कट्स के मार्क लगा लिए हैं। अब इसके ऊपर हम लोग चॉकलेटी क्रीम की मदद से इस तरह से डॉट्स लगाएंगे, आउटलाइन बना लेंगे पहले, ये देख सकते हैं आप लोग। इस तरह से राउंड बना लूँगी, टू राउंड्स बनाऊंगी क्योंकि इसकी टू आइज़ आपने इस तरीके से बना लेनी है। इसकी आउटलाइन कर देंगे। मार्क्स लगाने से आपको फ़ायदा हो चुका है क्योंकि फ़ायदा हो जाएगा ट्रेसिंग करने में। तो ये देखिए अब यहाँ पे मैं येलो क्रीम ले लूँगी और इसे जो है अपर साइड पे इसे इस तरह से कवर कर दूँगी येलो क्रीम से। बहुत स्मॉल स्मॉल से डॉट्स लगाने हैं और बहुत क्लीनिंग से काम करना है। इस तरह का कैरेक्टर cake आप अपनी किड्स की बर्थडे पे बना सकते हैं। दो बच्चों को तो ये बहुत ज़्यादा पसंद आएगा क्योंकि ये बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव cake होता है। तो इसे एक बार लाजमी ट्राई कीजिएगा इस कैरेक्टर cake को। तो अब हम लोग नीचे वाली साइड को भी इस तरीके से पूरा कवर कर लेंगे येलो क्रीम से। बहुत ही एहतियात से एक एक आपने इस तरीके से ड्रॉप्स लगाने हैं। बहुत ही ईजीली ये बन जाता है लेकिन बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगता है ये। तो इसे एक बार लाजमी ट्राई कीजिएगा। तो इसे भी मैं पूरा कवर कर दूंगी इस तरीके से येलो क्रीम से। पूरा का पूरा हम लोगों ने कवर कर देना है। तो ये देखिए हो गया। अभी जो cake के साइड्स हैं इसमें हम ब्लू क्रीम से इस तरीके से हम लोग बनाएंगे, पाइपिंग कर देंगे। ये देखिए इस तरह से साइड पे बहुत ही आहिस्ता आहिस्ता से आपने करना है इसे। तो इस तरह से ये पूरा साइड जो है cake की इसे मैं पूरा कवर कर लूँगी ब्लू कलर की क्रीम से।
क्योंकि आप देख सकते हैं टॉप में जो मीनियन आपको नज़र आ रहा होगा उसमें भी पूरी साइड्स कवर हैं। तो इस तरीके से हम ब्लू कलर की क्रीम से पूरी साइड्स को कवर कर लेंगे, cake की पूरी साइड्स को ब्लू से कवर कर लेंगे। तो ये देखिए हो चुकी है। अब हम लोगों ने ऊपर ये जो साइड पे इसकी आइज़ के सामने जो जगह छुटी हुई है उसके अंदर हम चॉकलेटी क्रीम से इस तरह से डॉट्स बना लेंगे, इसे कवर कर देंगे अच्छे तरीके से। अभी जो दरमियान में आइज़ हैं इसके अंदर हम लोग इस तरह से वाइट क्रीम मैंने एक पाइपिंग बैग के अंदर ऐड करी थी, उससे इस तरह से ड्रॉप्स लगा लेंगे, इसे कवर कर लेंगे। तो ये देखिए कवर हो चुके हैं। अब चॉकलेटी क्रीम की मदद से मैं दरमियान में इस तरह से आइस के इस तरह से ड्रॉप्स लगा दूँगी। थोड़े से ड्रॉप्स लगाइएगा और इसके जो नोक निकली है इसे सेट कर दें आप पाइपिंग बैग की मदद से। ये देखिए, तो अब इसकी स्माइल बना लेंगे इस तरह से दरमियान में। बहुत ही एहतियात से बनाइएगा, इसके ऊपर डिज़ाइन ख़राब हो सकता है, तो इस बात का ख्याल रखिएगा। अब इस तरह से इसकी नोक निकाल दूंगी मैं टूथपिक की मदद से और ऊपर हल्के से हेयर्स बना लूँगी। तो हमारा cake रेडी है, ब्यूटीफुल सा minions cake रेडी है। I hope आपको ये video समझ में आई होगी। video अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिएगा।
चैनल को।
अल्लाह हाफिज़।